Hey everyone, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? मैं हूँ पूजा। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला makeup look. तो ये वाला makeup look होने वाला है Kriti Sanon inspired makeup look. तो मैंने यहाँ पर रिक्रिएट किया है KRITI SANON का मेकअप। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा अपने तरीके से मैंने मेकअप को क्रिएट करने की कोशिश किया है। तो I hope कि आप सबको वीडियो पसंद आएगा और मेकअप भी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर मेरी वीडियोस आप सबको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कर दीजिए एक लाइक और शेयर कीजिए सबके साथ, और कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा वीडियो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपने फेस को मैं प्रेप करूंगी और यहाँ पर मैं फ़र्स्ट अप्लाई कर रही हूँ Toner। तो ये है गुड वाइब्स का हनी Toner। तो Toner को अप्लाई करने के बाद मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र। यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ पॉन्ड्स का लाइट मॉइस्चराइज़र। ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, इसमें है विटामिन ई और ग्लिसरीन जो हमारे फेस को एक अच्छा ग्लो प्रोवाइड करेगा। ये बहुत ज़्यादा अच्छे से फेस को सॉफ्ट और मॉइस्चराइज़ कर देता है और एक अच्छा ग्लो देता है फेस को, जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो नेक्स्ट था ये, और उसके बाद मैं अपने फेस पे मैं अप्लाई करूँगी Primer, और ये है इनसाइट का Primer। ये मोस्ट अफोर्डेबल एक Primer है, तो जो बिगनर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो ये फेस को अगेन बहुत ज़्यादा एक अच्छा हाइड्रेशन देता है, अच्छी तरह से फेस को ये प्राइम कर देता है। इससे हमारा जो Foundation होता है, कंसीलर होता है, वही अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाता है। तो then मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस पे स्विस ब्यूटी का इल्यूमिनेटर मेकअप बेस। तो ये कुछ इस तरह का है इसकी इनर पैकेजिंग। इसका जो शेड है ये है golden-Pink, जो काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, आप देख सकते हो। तो इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस पे ताकि मेरा जो फेस है वो थोड़ा सा ग्लो करे, थोड़ा सा ड्यूई लगे, थोड़ा सा ब्राइट भी हो जाए। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैं फ़र्स्ट टाइम इसे अप्लाई कर रही हूँ और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि आप इसे ट्राई करो, और ये अफोर्डेबल रेंज में भी आप सबको मिल जाएगा, और अगर आ, मतलब डिस्काउंटेड प्राइस में मिल जाएगा तो और भी ज़्यादा कम पड़ जाएगा। तो नेक्स्ट मैं अपने फेस पे मैं अप्लाई करूँगी इसे। Then for Foundation आज मैं अप्लाई करूँगी ये MAYBELLINE का Fit Me Foundation, जिसका शेड है 310 सन बेज। तो ये मेरा फर्स्ट एक Foundation था जो काफ़ी ज़्यादा पसंद है मुझे यूज़ करना। तो इसका शेड आप देख सकते हो, ये मेरा शेड है 310 सन बेज। तो काफ़ी अच्छा मुझे लगता है इसे यूज़ करना, एक मैट फिनिश देता है और ये मतलब बिल्कुल फेस को ऑयली फील नहीं होता होने देता और काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्ट करता है। तो मेरा जो आज का आज का जो बेस था वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, और मेरा जो Foundation है इतनी जल्दी कभी भी ब्लेंड नहीं हुआ। तो मैं काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस थी अपने आप से, क्योंकि मैंने इतना ज़्यादा अच्छा एक बेस मैंने क्रिएट किया था। तो Foundation को अच्छी तरह से मैं अप्लाई कर लूँगी यहाँ पर, और उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी कंसीलर, और ये है मेरा I think N Y का कंसीलर, मुझे ठीक से याद नहीं, फिर भी मैं दे दूँगी। तो इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने अंडर आइज़ पे, नोज़ पे, थोड़ा सा अपने मतलब क्या बोलते हैं इसे चिन पे, और थोड़ा सा फोरहेड पे भी, ताकि मेरा जो फेस है वो हाईलाइटेड हो जाए। और इसे मैं अच्छी तरह से ब्लेंड कर दूँगी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से।
तो Foundation और कंसीलर को अच्छी तरह से ब्लेंड करने के बाद इसे सेट कर देंगे और इसके लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ये BLUE HEAVEN का लूज़ पाउडर। तो ये न्यू बाई है, तो मैंने इसे पहले भी मैंने इसे अप्लाई किया है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो जिनकी ऑयली स्किन है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो इसे मैं अच्छी तरह से अपने फेस पे अप्लाई करके मैं अपने मेकअप को सेट कर लूँगी। तो फेस को थोड़ा सा और अच्छी तरह से सेट करने के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा Compact भी यूज़ करूँगी। तो ये है फेसेस कनाडा का Compact और मेरा जो शेड है ये है I think beige zero three. तो इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस पे। तो then मैं अपने Face MakeUp को थोड़ा सा सेट कर दूँगी और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये सेम Toner जिसको मैंने फ़र्स्ट अप्लाई किया था और ये है गुड वाइब्स का हनी Toner. तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, इसे अप्लाई करने के बाद मेरा जो मेकअप है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो इसके बाद मैं करूँगी कॉन्टोर और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये Makeup Revolution का Eyeshadow palette जिसमें हमें 15 शेड मिल जाता है शिमर और मैट को मिला के। और इसमें से जो ब्राउन शेड है इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस को कॉन्टोर करने के लिए। काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये Eyeshadow palette, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। तो जो बिगनर्स है उनके लिए ये वाला Eyeshadow palette काफ़ी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर शेड्स है जिन्हें आप यूज़ कर सकते हो Eyeshadow के लिए, ब्लश के लिए, हाइलाइटर के लिए और कॉन्टोर करने के लिए भी। तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा है। और इसका प्राइस है अंडर थाउजेंड रुपीज़ और डिस्काउंट इसमें अगर आप बाई करोगे तो और भी ज़्यादा ज़्यादा आपको सस्ता मिल जाएगा। तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा है और इनमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी शेड रेंज है। न्यूट्रल शेड आप सबको मिल जाएगा, कलरफुल भी मिल जाएगा। तो इस सेम Eyeshadow palette को मैं यूज़ करूँगी, मतलब सेम शेड को मैं यूज़ करूँगी अपने नोज़ को कॉन्टूर करने के लिए भी। और आप देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा है ये शेड। तो कॉन्टूरिंग is done. तो अभी हम अप्लाई करेंगे ब्लश और ब्लश के लिए हम यूज़ करेंगे ये सेम Eyeshadow palette को, तो जिसमें एक पीची पिंक कलर का जो शेड है इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने चिक्स पे। तो ये जो Eyeshadow palette है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये जो शेड है ये भी काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है और इसमें काफ़ी ज़्यादा शीन है। ये मैट शेड्स है लेकिन इसमें एक अच्छा शीन मतलब ग्लो दिया गया है जिससे मेरा जो चिक्स है वो अच्छा ग्लो कर रहा है। तो इस वाले Eyeshadow palette को ही मैं यूज़ करूँगी अगेन अपने हाइलाइटर के लिए। और इसमें से जो एक रोज़ गोल्ड कलर का जो शेड है इसे मैं यूज़ करूँगी अपने चिक्स पे, नोज़ पे, फोरहेड पे थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए। और ये बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड या फिर ओवर जो हाइलाइटर जो हाइलाइटर जो होता है वैसा नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एक ग्लो दे रहा है जो एवरीडे के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है Eyeshadow palette. तो अभी हम आई मेकअप को क्रिएट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं अपने ब्राउज़ को भी थोड़ा सा फिल कर लूँगी। और उसके लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ये BLUE HEAVEN का ब्राउ डिफाइनर। तो ये भी न्यू बाई है, ये अंडर हंड्रेड रुपीज़ है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो इसका जो शेड है एक ग्रे, तो मैंने ग्रे ही लिया है, तो मुझे इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो मैंने इसे ही लिया है। Then मैं एक ब्रश की हेल्प से मैं अपने ब्राउज़ के हेयर को थोड़ा सा ब्लेंड कर दूँगी।
तो अभी हम स्टार्ट करेंगे आई मेकअप और यहाँ पर मैंने सेम मेकअप रेवोल्यूशन का Eyeshadow पैलेट को मैंने यूज़ किया है। तो इसमें से जो एक ब्लैक शेड है इसे मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने इनर और आउटर कॉर्नर पे और इसे मैं थोड़ा सा ब्लेंड कर दूँगी एक फ्लफ़ी ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से। तो इस ब्लैक शेड को आप देख के आप सोच सकते हो ये जो Eyeshadow पैलेट है ये कितना ज़्यादा अच्छा है, मतलब कितना ज़्यादा अच्छा क्वालिटी है इसके Eyeshadow पैलेट्स की। तो काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है और ये काफ़ी अच्छे से ब्लेंड भी हो रहा था। तो then मैं एक और Eyeshadow पैलेट को मैं चूज़ करूँगी सेम ब्रांड का ही। तो इसमें से जो एक मरून पिंक कलर का जो शिमरी शेड है इसे मैं फिंगर की हेल्प से मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने सेंटर ऑफ आईलिड पे। तो मैं फिंगर की हेल्प से इसे मैं अप्लाई करके थोड़ा सा ब्लेंड कर दूँगी। Then मैं सेम Eyeshadow पैलेट में से जो दो ब्राउन शेड है इन दोनों को मैं मिक्स करके मैं अप्लाई करूँगी अपनी क्रीज लाइन पे और इसे मैं अच्छी तरह से मैं ब्लेंड कर दूँगी। तो मैंने ऐसा कुछ हेवी या फिर ड्रामेटिक मैंने Eyeshadow मैंने लुक मैंने क्रिएट नहीं किया है। मैंने बहुत ज़्यादा सिंपल मैंने एक स्मोकी आई मेकअप लुक मैंने क्रिएट करने की कोशिश किया है। तो I hope कि आप सबको पसंद आएगा। तो बस ऐसा ही है Eyeshadow makeup look. तो then मैं अपने ब्राउ बोन्स को मैं हाईलाइट करूँगी। उसके लिए मैं सेम हाईलाइटर शेड को मैं अप्लाई करूँगी जहाँ जिसको मैंने यूज़ किया था अपने फेस को हाईलाइट करने के लिए, और इसे मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने ब्राउ बोन्स को हाईलाइट करने के लिए। Then मैं अप्लाई करूँगी काजल और उसके लिए मैंने यहाँ पर नायका का काजल मैंने यूज़ किया है और मुझे ये वाला काजल बिल्कुल पसंद नहीं है। तो ये क्रीमी है लेकिन बिल्कुल लॉन्ग लास्ट नहीं करता। तो इसे मैं अच्छी तरह से मैं अप्लाई कर दूँगी अपने लोअर वाटर लाइन पे। और then मैं एक ब्राउन शेड को मैं पिक करूँगी और इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने लोअर लैश लाइन पे और इसे मैं अच्छी तरह से स्मच कर दूँगी। Then मैं सेम ब्लैक शेड को मैं पिक करूँगी और इसे मैं सेम मतलब आई लैश के क्लोज में इसे अप्लाई करके मैं इसे काजल के साथ मैं अच्छी तरह से मैं ब्लेंड कर दूँगी। Then मैं ड्रॉ करूँगी लाइनर और उसके लिए मैं यूज़ करूँगी ये बायोटिक का मैजिक लाइन वाटरप्रूफ लाइनर और इसे मैं बहुत ज़्यादा बेसिक और बहुत ज़्यादा थिन में एक लाइनर में ड्रॉ करूँगी और उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी मस्कारा। तो फर्स्ट मैं अपने लैशेस को मैं थोड़ा सा लेंथ देने के लिए मैं अप्लाई करूँगी ये बेला वॉस्टी का मस्कारा जो काफ़ी ज़्यादा पसंद है मुझे यूज़ करना, लेकिन ये वाटर प्रूफ नहीं है। और इसे मैं अच्छी तरह से मैं अप्लाई करूँगी अपने आई लैश पे। और then मैं उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी एक और मस्कारा जो है फेसेस कनाडा का मैग्नेट आइस मस्कारा। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ये बहुत अच्छे से आई लैश को ये अच्छा वॉल्यूम देता है, एक थोड़ा सा मतलब लेंथ भी दे देता है और ये I think ये वाटर प्रूफ है। तो मैंने अभी तक टेस्ट मैंने नहीं किया है तो मुझे पता नहीं है।
तो आप सब देख सकते हो मेरा जो आई लैश है वो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा इससे लेंथ और वॉल्यूम मिला है। तो अभी मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने लिप्स पे लिप बाम, अपने लिप्स को थोड़ा सा हाइड्रेट और मॉइस्चराइज़ करने के लिए, और ये है एन वाई बे का लिप बाम। देन मैं अप्लाई करूँगी Lipstick और यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ ये स्टे कोट का लिक्विड Lipstick और इसका जो शेड नंबर है ये है ट्वेंटी फाइव। ये Lipstick काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है, काफ़ी ज़्यादा सुंदर है और इसमें शेड रेंज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे हैं। लेकिन इसे अप्लाई करने के बाद पता नहीं क्या हुआ मेरे लिप्स को और मेरे ऊपर के लिप्स से थोड़ा सा Lipstick हट गया था, तो मैंने फिर से रीअप्लाई किया है और ये रहा Lipstick का शेड। तो मैं थोड़ा सा जूम करके मैं भी दिखा दूँगी आप सबको, तो देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो देन मैं इसके ऊपर ही एक और Lipstick मैं अप्लाई करूँगी और ये है एन वाई बे का primer plus matte liquid lipstick. तो मुझे ये वाले Lipstick मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो इसका जो शेड नंबर है ये है ट्वेल्व, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक न्यूड शेड है। तो मैं इसे हाथ पे दिखाती लेकिन मैं भूल गई। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक सुंदर शेड है, न्यूड शेड है और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। तो और इन दोनों को ही मैं मिक्स करके मैं अप्लाई कर रही हूँ। So guys makeup is done. तो ये रहा मेरा मेकअप। तो मैं बाकी का काम भी अभी कंप्लीट करके आती हूँ। सो गाइस ये रहा मेरा final makeup look inspired by Kriti Sanon. तो इस वाले inspired makeup look को मैंने थोड़ा सा इस तरह भी मैंने कैरी किया है। सो गाइस आई होप कि मेरा ये वाला makeup look भी आप सबको पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को कर देना एक लाइक और शेयर कर देना सबके साथ, और कमेंट करके बताना कि कैसा लगा वीडियो। और यहाँ पर मैंने जितने भी प्रोडक्ट्स को मैंने यूज़ किया है उनका जो लिंक होगा वो होगा नीचे डिस्क्रिप्शन पे, आप ज़रूर चेक कर लेना। तो चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय।